हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी मस्त, स्वस्थ, जबरदस्त होंगे। और आज का हमारा सेशन बहुत ही शानदार है क्योंकि आज टॉप 25 प्रश्नों की श्रृंखला है जो आपके परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो टॉप प्रश्नों की श्रृंखला है, आप देखिए कैसे और कितने सवाल आप यहाँ पे हल करने में सक्षम है और कितना आप हल कर ले रहे हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम आज की पहली क्लास और आपकी स्क्रीन पे है बेटा पहला सवाल, जरा सा देखिए और हल करने का प्रयास करिए। सवाल क्या कह रहा है, जरा सा देखिए, समझिए और इसको हल करने का प्रयास करिए। क्या कह रहा है, निम्नलिखित चार संख्याओं में से तीन संख्याएं किसी प्रकार एक समान है और एक संख्या असमान है। असमान संख्या का चयन कीजिए। क्या कह रहा है बेटा, स्पष्ट कह रहा है कि जो असमान संख्या हो उसमें हमको चयन करना है, चयन करके बताना है कि क्या लॉजिक है। तो सबसे पहले आपके सामने जो ये नंबर है इनको सोचो, और स्पष्ट है जब भी ऐसे सवाल आपको मिले ना तो सबसे पहले क्यूब और स्क्वायर के बारे में आप सोचो। क्यूब और स्क्वायर के बारे में सोचिए कैसे क्यूब और स्क्वायर बनते हैं। जैसे अब 217 है तो 217 को बेटा क्या कहोगे आप, इसको कह सकते हो 216, सॉरी क्या कह सकते हो बेटा, तो इसको आप कह सकते हो क्या कि 216 प्लस वन कह सकते हो ना, 216 प्लस वन। ये भी कलर थोड़ा सा ठीक नहीं है तो हम ग्रीन ले लेते हैं, ठीक है। इसको आप कह सकते हो क्या 216 प्लस वन, और ये 216 क्या हो जाएगा बेटा, तो आप कहोगे 6 का क्यूब हो जाएगा, है ना, 216 प्लस वन कह लोगे। इसको क्या कहोगे 126 को, इसको कहोगे 125 प्लस वन, है ना, और ये क्या कहोगे बेटा, तो ये हो जाएगा आपका 5 का क्यूब, है ना, ये क्या हो जाएगा 5 का क्यूब। इसको आप क्या कहोगे बेटा, इसको कहोगे तीन सौ तिरालीस प्लस वन, और ये क्या हो जाएगा बेटा, तो ये हो जाएगा 7 का क्यूब, है ना, 7 का क्यूब। और इसको आप क्या कहोगे बेटा, इसको कहोगे दो सौ छप्पन माइनस दो, और ये क्या हो जाएगा आपका बताइए, ये हो जाएगा 16 का स्क्वायर। तो अब बताओ क्या इसमें से आप असमान को छांटने की स्थिति में नहीं हो? बिल्कुल हो ना, आसानी से हो ना। इसमें क्या किया गया है कि किसी संख्या का क्यूब करके प्लस वन किया गया है, जबकि इसमें क्या किया गया है बेटा, स्क्वायर करके माइनस वन किया गया है, इसलिए यही आपका भिन्न है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या विकल्प फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। बोलिए स्पष्ट है, क्लियर है, समझ में आया कि नहीं? सभी लोग बेटा कमेंट करके बताना। और अगर बात आपको समझ में आ जाए ना तो सभी लोग तुरंत से थंब वाला कमेंट कर दिया करो, जिससे हमको समझ में आ जाए कि आपको समझ में आ चुका है, समझने में कोई दिक्कत, कोई समस्या और कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब इसके अगले सवाल की तरफ चलते हैं। जरा सा ये देखो, डाइस का सवाल है, पासे का सवाल है।
सबसे पहले कोई भी सवाल आए तो हमसे पहले दो चीजें होनी चाहिए। पहला कि आपको यह समझ में आ जाए कि किस टॉपिक का सवाल है, और दूसरा कि आपको यह समझ में आए कि उस टॉपिक के किस टाइप का ये सवाल। ये दो चीजें अगर आने लगी तो आपको परीक्षा में कभी भी किसी भी एग्जाम में कोई समस्या, कोई तकलीफ होने वाली नहीं है, न हुई है न होगी। ठीक है, क्या कह रहा है, एक ही पासे की दो भिन्न स्थितियों को दर्शाया गया है। यदि संख्या छह के निचले फलक पर है तो ऊपरी फलक पर कौन सी संख्या हो। कह रहा है कि संख्या छह निचले फलक पर है तो ऊपरी फलक, मतलब हमसे पूछा है कि संख्या छह के विपरीत में कौन सी संख्या होगी। स्पष्ट हमसे पूछा है क्या बेटा कि संख्या छह के विपरीत में कौन सी संख्या होगी, तो कैसे बताओगे? तो आप सबसे पहले इन दोनों पासों को देखोगे, इसमें लिख रहा है क्या बेटा, एक सतह समान है, है ना, एक सतह क्या है, समान है। इसका मतलब आप कह सकते हो कि ये क्या है बेटा, one surface, surface common dice है। स्पष्ट कह सकते हो ये क्या है बेटा, वन सरफेस कॉमन डाइस है ये, है ना, ये क्या है, वन सरफेस कॉमन डाइस है। अब आपको क्या करना है कि जब भी वन सरफेस कॉमन डाइस हो तो क्या होता है कि पासे की कम से कम दो स्थिति, उन दो स्थितियों में एक सतह ऐसी होती है जो समान होती है, समान सतह के विपरीत छिपी हुई सतह होती है, और सबका विपरीत निकालने के लिए समान सतह से घड़ी की दिशा में घूमते, मतलब क्लॉकवाइज हमको रोटेट करना और कहां से, कॉमन सरफेस से। तो क्लॉकवाइज चलेंगे तो क्या मिल जाएगा, वन, फाइव और सिक्स। यहां से क्लॉकवाइज चलेंगे तो क्या हो जाएगा, वन, थ्री एंड टू। तो सिक्स का अपोजिट टू हो गया, फाइव का अपोजिट थ्री हो गया, अब बचा वन। वन के अपोजिट में क्या हो जाएगा बेटा, फोर हो जाएगा। लेकिन आपसे किसका अपोजिट पूछा है, का अपोजिट पूछा है, और सिक्स का अपोजिट क्या होगा बेटा, टू होगा। तो दो आपका राइट आंसर होगा, और दो किस विकल्प में है, विकल्प दो में है। तो यही आपका बेटा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बोलिए स्पष्ट है, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई तकलीफ तो नहीं है ना? बोलो भाई, कोई समस्या तकलीफ तो नहीं है? आसानी से आप इन सवालों को कर लोगे। क्लियर है? चलिए अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा है ना, बहुत ही शानदार सा सवाल है। और क्या किया है बेटा, दिया ये है कि नीचे दी गई आकृति में कितने वर्ग हैं, वर्गों की संख्या के बारे में पूछा है कि हमको ये बताना है कि जो नीचे आकृति दी गई है ना उसमें वर्गों की संख्या क्या है। तो ध्यान से देखिएगा कि अगर हम ऐसी कोई आकृति बनाते हैं तो इसमें कितने होते हैं बेटा? स्पष्ट है कि पाँच होते हैं, है ना? थोड़ा सा इसको और अच्छा बना दे, है ना? कि इसमें जो है, जब हम ऐसी कोई आकृति बनाते हैं तो इसमें कितने होते हैं? तो स्पष्ट है कि इसमें क्या होते हैं? पाँच होते हैं। कैसे? एक, दो, तीन, चार और एक ये बड़ा वाला, कितने होते हैं? पाँच होते हैं। या स्पष्ट इसका तरीका होता है कि जब खानों की संख्या दोनों तरफ़ से समान हो तो किसी एक तरफ़ के खाने का स्क्वायर करके आपस में जोड़ दे। दो का वर्ग चार और एक का वर्ग एक, कितना हो जाएगा? ये पाँच हो जाएगा, है ना? तो अब आपको ये देखना है कि ऐसी कितनी आकृति इस फिगर में बन रही है। तो आप कहोगे ये तो पाँच है, ये भी पाँच है और ये बड़ा वाला एक और बन रहा है है ना? ये बड़ा वाला एक और बनना और ये भी पाँच है, तो कितने हो गए? पंद्रह। लेकिन समस्या है कि इसमें पाँच में हमने ये वाला काउंट कर लिया है, तो एक ये माइनस हो जाएगा और एक ये माइनस हो जाएगा, तो पंद्रह में से दो माइनस हो गया तो आपका क्या बचा? तेरह। तेरह आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्पष्ट कह सकते हो कि तेरह आपका राइट आंसर होगा। इसको ऐसे भी कर सकते हो बेटा, ध्यान से देखो कैसे, आप ये देखो किसमें कह सकते हो कि पाँच बनेगा, इसमें पाँच हो गया दस, ये ग्यारह और ये वाला बारह और एक ये बड़ा वाला, है ना? इस तरीके से भी कर सकते हो। तो कितने हो गए? तेरह ही होंगे और तेरह ही इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। तो I hope आपको ये तेरह कैसे हुआ, क्यों हुआ, अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा, समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से आप इसको आप समझ रहे होगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्लास की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ, क्लास कह रहे हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये जरा सा देखो, अगला सवाल है आपके पास, हल करो। इसमें आपको वेन डायग्राम बताना है। वेन डायग्राम क्या है? दी गई श्रेणियों के बीच सर्वश्रेष्ठ संबंध को दर्शाने वाले वेन आरेख का चयन करें। क्या कह रहा है? चाचा, रिश्तेदार और धनी, है ना? तो अगर मैं आपसे कहूँ कि जितने भी चाचा होते हैं वो सभी के सभी रिश्तेदार होते हैं, है ना? आप ये कह सकते हो कि जितने भी चाचा, मतलब ये चाचा हो गया, जितने भी चाचा हैं वो सभी और सभी क्या होते हैं? रिश्तेदार होते हैं। मतलब ये बनेगा फिगर, है ना? जितने भी चाचा होते हैं वो सभी क्या होते हैं? रिश्तेदार। अब देखिए, जो रोड पे हम लोगों को चाचा करे, ये उनकी बात नहीं कर रहा है, क्योंकि वो चाचा उनके रिस्पेक्ट में कहते, वो हमारे चाचा लगते नहीं है, ठीक है। जितने भी चाचा हैं उतने क्या होता है? रिश्तेदार। अब देखो, कुछ चाचा धनी हो सकते हैं, कुछ चाचा गरीब हो सकते हैं, कुछ चाचा रिश्तेदार धनी हो सकते हैं, कुछ रिश्तेदार धनी नहीं हो सकते। तो ये हो जाएगा आपका धनी का टली, है ना। तो क्या हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा इसके लिए ये वाला विकल्प होगा और ये विकल्प फोर में, क्योंकि ये एक है, ये आपका दो है, ये आपका तीन है और ये आपका चार है, ध्यान दीजिएगा। तो विकल्प डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। विकल्प डी ही आपका राइट आंसर होगा बेटा, कोई दिक्कत, कोई समस्या और कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देखो और हल करने का प्रयास करो। सवाल पहले पढ़ो फिर उसके बाद हल करो, और अगर समझ में आने लगे तो आपको करना क्या है, थंब वाला कमेंट भेज देना। एक पंक्ति में श्याम का स्थान आरंभ से पंद्रहवां तथा उसी पंक्ति में रोहन अंत से पच्चीसवां है। यदि दोनों आपस में अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो श्याम आरंभ से पच्चीसवां हो जाता है। तो बताइए पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं? क्या कह रहा है? तो बताइए पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं? तो ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है, श्याम का स्थान आरंभ से पंद्रहवां तथा उसी पंक्ति में रोहन अंत से पच्चीसवां है। ये हो गया श्याम, ये हो गया श्याम और ये हो गया रोहन, है ना। और क्या हो जाएगा, श्याम का स्थान आरंभ से पंद्रहवां तथा रोहन का क्या है, पच्चीसवां है। बदलने तो श्याम आरंभ से पच्चीसवां हो जाता है। तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ से आपको पूछ दिया कुल संख्या, और कुल संख्या क्या होता है कि जब ऐसे आप अरेंज करोगे तो किसी एक विकर्ण का योग माइनस वन, तो विकर्ण 25 और 25 50 हो गया, और 50 में से एक कम कर दिया क्या हो जाएगा, उनचास हो जाएगा राइट आंसर। लेकिन यहाँ पे तीन सवाल और बनते हैं। पहला तो बन गया कि टोटल नंबर, कुल संख्या, कुल संख्या। दूसरा बनेगा बेटा क्या, रोहन का नया स्थान, रोहन का नया स्थान। ये भी सवाल यहाँ पे बनता है, तीन सवाल टोटल बनते हैं यहाँ से। तो रोहन का नया स्थान, तो ध्यान दीजिएगा कि श्याम पंद्रह से क्या हो गया, पच्चीस हो गया, कितना बढ़ गया, दस बढ़ गया, है ना। तो ये बताइए पंद्रह से पच्चीस कब हो गया, जब वो अपने स्थान से उठा और कहां चला गया, रोहन के स्थान पर। तो श्याम से रोहन के जाने के दौरान जितने व्यक्ति होंगे उतने ही व्यक्ति क्या होंगे, रोहन से श्याम के जाने के दौरान होंगे। इसका मतलब यह हुआ कि जो परिवर्तन पहले में है वही परिवर्तन दूसरे में कर देंगे, तो इधर भी दस कर देंगे और ये कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव। तो श्याम का नया स्थान बेटा क्या हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, है ना। ध्यान दीजिए कि जो परिवर्तन पहले पक्ष में हो वही परिवर्तन दूसरे पक्ष में, मतलब श्याम पंद्रह से क्या हो गया, पच्चीस हो गया, ये पच्चीस में दस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। सीधे स्पष्ट आंसर।
तीसरा सवाल पूछ सकता है मध्य की संख्या, है ना? क्या पूछ सकता है कि श्याम और रेवन के मध्य कितने व्यक्ति बैठे हैं? तो मध्य की संख्या की बात करें ना तो ये जितना अंतर हो, जितना प्लस हुआ हो, उसी में माइनस वन कर दीजिए तो दस में से माइनस एक कर दिया नौ तो दूसरा आंसर क्या हो जाएगा, मध्य की संख्या कितनी हो गई नौ। मतलब किसी एक व्यक्ति की स्थितियों का अंतर माइनस वन, और ये जो दस है वो क्या है बेटा, स्थितियों का अंतर है, और उसमें हम माइनस वन कर देंगे तो दस में से जब हम माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इसका आंसर हो गया नौ। ठीक, चलिए आगे। तो ये तीनों सवाल आपको समझ में आए होंगे, हम ऐसी आशा और उम्मीद करते हैं, है ना, कि ये तीनों सवाल आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, हम ऐसी आशा और उम्मीद करते हैं, तो ये तीन सवाल है। बाकी यहाँ पे प्रश्न में केवल और केवल क्या पूछा है, कुल संख्या पूछा है, तो कुल संख्या आपका कितना आ गया, 49। दो सवाल हमने एक्स्ट्रा दे दिया आपको बोनस के रूप में, है ना, ठीक है, दो सवाल हमने एक्स्ट्रा आपको बोनस के रूप में समझा दिया कैसे भी पूछे जा सकते, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, नीचे दिए गए समीकरण को सही करने के लिए निम्नलिखित में से किन दो चिन्हों की आपस में अदला बदली किया जाना चाहिए। मतलब इसमें यह बताना है कि किन दो चिन्हों की अदला बदली कर दें तो इधर नौ आ जाए, क्योंकि इस पे तो नौ नहीं आ रहा। अब कैसे देखो, इसको डिवाइड करोगे तो तीन और बारह में तीन से गुणा करोगे और इधर आठ में प्लस करोगे माइनस आठ और ये बारह, तो क्या हो जाएगा बारह माइनस आठ और प्लस छत्तीस, मतलब छत्तीस बारह अड़तालीस माइनस आठ बराबर क्या हो गया चालीस। चालीस आ रहा और आना क्या चाहिए नौ। इसका मतलब हमको चिन्हों का हेर फेर करना है, हेरा फेरी करनी है। बचपन में किया होगा आप लोगों ने, है ना, भविष्य में मत करना, बड़े होने पे मत करना, ठीक है। तो अब देखो अभी तो ये वैल्यू ज्यादा हो रही है, इसका मतलब यह कि हमको डिवाइड के सिंबल के साथ कुछ ना कुछ कलाकारी करनी है। तो डिवाइड का सिंबल दो जगह है, तो या तो माइनस के साथ रिप्लेस करें या तो प्लस के साथ। अगर हम माइनस के साथ डिवाइडेड को रिप्लेस करेंगे तो यह संख्या पूरी तरीके से कटेगी ही नहीं, और कटेगी नहीं इसका मतलब मान दशमलव में आएगा, तो ये तो नहीं होगा। अब हम इसको चेक करेंगे, है ना, इसको चेक करने के बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। तो प्लस और डिवाइडेड की अदला बदली करनी है, तो 12 माइनस आठ डिवाइडेड बारह गुणे नौ प्लस तीन, है ना। तो अब देखिए जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो जाता है बताइए, आठ बटा के बारह गुणे के नौ, तीन तिली के नौ, तीन चौक के बारह और चार दुना के आठ और तीन दुना के छह। तो बारह माइनस छह प्लस तीन क्या हो जाएगा? पंद्रह माइनस छह बराबर क्या हो गया? नौ हो गया। और यहाँ पे आंसर आ गया नौ। तो आप कह सकते हो कौन सा विकल्प बताइए बेटा, तीसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा। तीसरे विकल्प से हम इस सवाल को हल कर लेंगे कि तीसरे विकल्प को अगर हम प्लस और डिवाइडेड की अदला बदली कर दें तो यह प्रश्न हमारा ठीक हो जाता है। ठीक, चलिए आगे। नौ, अब क्या कह रहे हैं, उस समुच्चय का चयन कीजिए जिसमें संख्याओं को उसी तरह से आपस में संबंधित है जिस प्रकार संख्या नीचे दिए गए समुच्चय को आपस में संबंधित है। मतलब इनमें आपको बताना है कि कौन सी संख्याएँ आपस में संबंधित हैं, उसके हिसाब से आपको आंसर करना है। तो सबसे पहले दिमाग लगाओ, ये क्या है बेटा बताओ, नौ का मतलब तीन का वर्ग और सोलह का मतलब चार का वर्ग, ये हो गया। चलिए तीन का वर्ग और चार का वर्ग, बीच में पैंतीस क्या आया तो हम कहेंगे तीन प्लस चार कितना हो गया सात, और सात गुणे पांच बराबर क्या आ गया पैंतीस आ गया। चलिए, है ना। अब हमको ये देखना है कि ये सेम लॉजिक किस विकल्प में काम कर रहा है। तो ये कहोगे कि ये है चार का वर्ग और ये है आठ का वर्ग, तो चार और प्लस आठ कितना हो गया बारह, और बारह गुणे पांच बराबर होना चाहिए साठ, लेकिन है पचास, इसका मतलब ये तो नहीं होगा, पहला विकल्प तो नहीं होगा, चाहे कोई भी लॉजिक। दूसरे की बात करें तो क्या है बेटा, छत्तीस का मतलब छह का स्क्वायर और पच्चीस का मतलब पांच का स्क्वायर, और छह पांच क्या हो गया ग्यारह, और ग्यारह गुणे पांच बराबर क्या हो गया बेटा पचपन हो गया। क्या पचपन है बीच में? तो बिल्कुल है, इसका मतलब आप कह सकते हो दूसरा वाला विकल्प आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल इजी वे में हम लोग समझेंगे, बिल्कुल आसानी से समझेंगे, और ऐसा समझेंगे कि जो कभी लगेगा कि भूल नहीं रहा है, न भूलेगा, न भूला है न भूलेंगे, है ना, ऐसा ही समझेंगे और ऐसा ही ब्रेक कर करके आपको समझाऊंगा इजी लैंग्वेज में, आसान भाषा में, जिससे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में सीधा हल करे, सीधा जाए, है ना, कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में सीधा जाए। ठीक है, चलिए क्लियर है? बोलो भैया क्लियर है कि नहीं? कोई समस्या कोई तकलीफ वाली बात तो नहीं है ना? बोलो भाई क्लियर है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा, बहुत ही शानदार सा सवाल है, रक्त संबंध का सवाल है, है ना, बहुत ही शानदार सा रक्त संबंध का सवाल है। इसको बताओ कि आंसर क्या होगा, है ना, ध्यान से देखिएगा।
आठ व्यक्तियों में से एक परिवार में दो युगल हैं और दोनों युगलों के दो बच्चे हैं, बी और डी भाई। अच्छा, बी और डी भाई है ना। चलिए, इसका मतलब इनके दो बच्चे हैं, है ना, और इसके भी दो बच्चे हैं, तो इसका मतलब इनकी पत्नियां भी होंगी और ये भाई हैं तो ये पति होंगे। ये हो गया, ये सीक्वेंस हो गया। चलिए, एफ की, एफ बी की पत्नी है, चलिए तो एफ यहां पे हो जाएगी और ये पत्नी किसकी हो गई बेटा, बी की हो गई। एफ जो है बी की क्या है, पत्नी, ठीक है। चलिए अब कह रहा है ई ए की चाची है। अब तो ध्यान दीजिएगा कि ए यहां पे होगा और ई यहां पे होगी तभी तो चाची होगी ना, क्योंकि देखिए बी की पत्नी तो एफ हो गई, इसका मतलब ई जो है ए की, बी की पत्नी तो होगी नहीं, बची किसकी, अब डी की पत्नी होगी तभी तो इसकी चाची, क्योंकि ये इसका पिता हो गया, पिता का भाई चाचा, और चाचा की पत्नी क्या हो गई, चाची हो गई, तो ई ए की चाची हो गई, ठीक है। ए सी का चचेरा भाई है, तो ए किसका भाई है, सी का चचेरा भाई, इसका मतलब सी इधर होगी तभी तो चचेरा भाई होगा, ठीक। सी एच की बहन है, सी बहन है किसकी, एच की, है ना, और एच जी का चचेरा भाई है, तो एच जी का क्या है बेटा, ये बेटा चचेरा भाई है। ये हो गया अरेंजमेंट, आसानी से बन गया। क्या पूछा है, एच किस प्रकार एफ से संबंधित है, तो एफ की पति का भतीजा मतलब एफ का भतीजा। इसका आंसर देखो चौथे वाले विकल्प में है बेटा, जो आपको दिख नहीं रहा होगा, ये है चौथा विकल्प और इसको हम क्या कहेंगे, भतीजा। भतीजा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। थोड़ा इसको छोटा कर दूं, चलिए तो क्या हो जाएगा बेटा, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है चौथा विकल्प की क्या है, भतीजा है, और भतीजा ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये चीजें समझ में आ रही हैं, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं हो रही होगी, आसानी से इसको आप समझ रहे होगे, है ना। बोलो क्लियर है ना बेटा, क्लियर है ना। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दिए गए विकल्पों में से उस शब्द युग्म का चयन कीजिए जिससे दो, जिसके दोनों शब्द आपस में उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार नीचे लिए गए शब्द युग्म आपस में संबंधित हैं। क्या कह रहा है, जिस प्रकार नीचे लिखे गए शब्द युग्म आपस में संबंधित है। पुस्तक ज्ञानकोश, पुस्तक में क्या होता है, ज्ञानकोश होता है। तो टेनिस में बाल नहीं होता भैया, टेनिस में बहुत कुछ होता है ना, रैकेट भी होता है। वृक्ष में वन नहीं होता, वन में वृक्ष होता है। वृक्ष में वन नहीं होता, वन में वृक्ष होता है। फर्नीचर में लकड़ी नहीं होती, लकड़ी में फर्नीचर होता है। लेकिन अजगर जो है क्या होता है, सरीसृप जीव के अंतर्गत अजगर आते हैं, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये आपको बताना है, उस संख्या युग्म का चयन कीजिए जिससे दोनों संख्याएं आपस में उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार नो, जिस प्रकार दोनों संख्याएं नीचे दिए गए संख्या युग्म में आपस में संबंधित हैं।
है ना, यही पूछा है। जिस प्रकार नीचे दी गई संख्याएं आपस में संबंधित हैं, तो 36 और 84, तो आप कहोगे 36 गुणे दो बराबर बहत्तर और प्लस 36 बटा के तीन बारह। इसका मतलब हम कह सकते हैं दो सही एक बटा तीन, या हम कहें तीन दूना के छह एक सात बटा के तीन, छत्तीस गुणे सात बटा के तीन, बारह साते चौरासी। मिल गया लॉजिक, है ना। मतलब ये लॉजिक क्या है बेटा, तो आप कहोगे छत्तीस गुणे के क्या सात बटा के तीन बराबर आ गया एटी फोर, है ना। तो क्या हो जाएगा, देखो पैंतालीस गुणे क्या सात बटा के तीन, तो कितना हो जाएगा पंद्रह, और पंद्रह सात कितना होना चाहिए एक सौ पांच होना चाहिए, और यहां पे क्या है बेटा 95 है, ये तो नहीं होगा, है ना, ये तो नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, सत्ताईस गुणे सात बटा के तीन, तीन नवा सत्ताईस और नौ सात है तिरसठ, सिक्सटी थ्री, यही आपका आंसर हो जाएगा, है ना, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, यही आपका आंसर होगा। बोलो स्पष्ट है, क्लियर है, समझ में आया कि नहीं बेटू? ओ सॉरी, है ना, बेटा को बेटू बोल दिया, है ना। समझ में आया बेटा, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है ना? चलो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, है ना। किसी कूट भाषा में विक्ट्री, है ना, विक्ट्री को किसी कूट भाषा में विक्ट्री को C I V S Y R O लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में T R A I T O R को कैसे लिखा जाएगा, है ना। तो ध्यान से देखिएगा और समझिएगा कि क्या, हाँ बिल्कुल, देखिए victory V I C T O R Y, तो क्या लिखा गया C I V S Y R O. तो ध्यान से देखिएगा कि ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, और यहां पे क्या है माइनस वन है, है ना, ठीक है, ये अपोजिट है, तीन का अपोजिट, तीन का अपोजिट, और यहां पे क्या है बेटा माइनस वन है, है ना। तो यही सेम काम आगे करेंगे, यही सेम काम बेटा क्या करेंगे आगे करेंगे कि नहीं, बोलो, यही सेम काम आगे करेंगे कि नहीं, है ना, बोलो भाई, यही सेम काम आगे करेंगे। तो यहां पे क्या लिखेंगे T R A I T O R, ये तीन को अपोजिट लिखेंगे तो ए आर टी हो जाएगा, और ये माइनस वन तो नौ माइनस किया क्या हो जाएगा आठ, और ये क्या हो जाएगा बेटा आर ओ टी, तो A R T H R O T, A R T H R O T किस विकल्प में है? तीसरे विकल्प में है, और तीसरा विकल्प आप कह सकते हो कि तीसरा विकल्प आपका राइट आंसर होगा। इसमें कोई समस्या, कोई दिक्कत और कोई तकलीफ आपको नहीं होनी चाहिए। बोलो क्लियर है? बोलो भैया, आगे बढ़ते हैं। ये रहा सवाल, है ना, देखो और इसको हल करो। तो इसमें लॉजिक देखो क्या है बेटा, सी से ए हुआ है, क्योंकि स्पष्ट कह रहा है उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। तो क्या हो जाएगा, सी का ए हुआ माइनस दो, सी का ए हुआ माइनस दो, सी का जी हुआ प्लस दो, जी का ई हुआ माइनस दो और आई का के हुआ प्लस टू। तो लॉजिक क्या है बेटा, minus two plus two minus two plus two. तो इसी सेम लॉजिक को आगे भी फॉलो करेंगे, क्योंकि सादृश्यता का संबंध सीधा मतलब यह होता है कि ये आपका पार्ट वन है और इसी के सादृश्य सिमिलर आपको पार्ट टू को बनाना है। मतलब जो लॉजिक पहले में है वही लॉजिक दूसरे में भी लेके जाना पड़ेगा। तो जब हम लेके जाएंगे तो डी में माइनस टू करेंगे तो बी हो जाएगा, एफ में प्लस टू करेंगे तो एच हो जाएगा, एच में माइनस टू करेंगे तो एफ हो जाएगा और जे में प्लस टू करेंगे तो एल हो जाएगा। बी एच एफ एल इसका आंसर हो जाएगा पहला वाला विकल्प, है ना, बी एच एफ एल इसका आंसर हो जाएगा बेटा पहला वाला विकल्प, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। बोलो क्लियर है? बोलो भाई क्लियर है ना? कोई दिक्कत, कोई समस्या, तकलीफ तो नहीं है, है ना? चलिए ठीक, क्लियर है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है ना, देखिए जब भी ऐसे सवाल आपको मिल जाए, इस तरीके के मिल जाए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अक्षरों को काउंट करना है। सबसे पहले कोशिश करो कि अक्षरों को आप काउंट कर लो। क्यों जरूरी अक्षर को काउंट करना? क्योंकि अक्षर को जब तक काउंट नहीं करोगे तब तक इन सवालों को आप हल ही नहीं कर पाओगे। अक्षरों को काउंट करो, उनका गुणनखंड करो कि कितने के पार्ट बनेंगे। जैसे यहां पे देखो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, कितने अक्षर हैं बेटा बताओ? अठारह अक्षर है ना। तो जब अठारह का गुणनखंड करोगे तो कितने कितने का पेयर आप बना पाओगे बोलो? जब अठारह का गुणनखंड करोगे तो कितने कितने का पेयर बनाओगे बेटा आप? तो पेयर यहां पे बनेगा या तो तीन तीन का छह होगा या छह छह का तीन होगा, यही तो पेयर बनेगा।
तीन तीन का छह होगा या छह छह का तीन होगा? तो आप कोशिश करो सबसे पहले तीन का, तो ये तीन हो गया, फिर ये तीन, ये तीन, ये तीन, ये तीन, तीन तीन का छह पेयर बांट दीजिए। अब आपको यहाँ पे लॉजिक दिखने लगेगा, देखो दो बी के बीच में कुछ है और ए बी के बाद कुछ है, तो दो बी के बाद में यहाँ पे सी कर सकते हैं और ए के बाद डबल बी कर सकते हैं, है ना। तो B C B A double B, B C B A double B, B C B A double B, बन गया सीरीज। बोलो भाई, बन गया कि नहीं सीरीज? बोलो भाई, कमेंट करके बताओ, बन गया ना सीरीज। क्या बना बेटा? A B C B, B C B, फिर क्या बना? A B B, A B B, फिर बी सी बी, फिर क्या ए बी बी, फिर क्या बी सी बी, फिर क्या ए बी बी, है ना। B C B A B B, B C B A B B series बन गया। और यहाँ से हमारा आंसर क्या बनेगा? तो पहले सी आ जाएगा, फिर सी के बाद क्या है? बी है, बी आ जाएगा, फिर क्या है बेटा? बी है, बी आ जाएगा, फिर क्या है? सी है, सी आ जाएगा, और फिर क्या है बेटा? बी है, बी आ जाएगा। तो ये आपका आंसर हो गया C double B C B. किस विकल्प में है? C double B C B किस विकल्प में है बेटा? तो आप कह सकते हो विकल्प वन में है, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। विकल्प वन में है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। जिस प्रकार अधिवक्ता का संबंध न्याय से है, उसी प्रकार मध्यस्थ का संबंध। तो अधिवक्ता एडवोकेट क्या कराता है? न्याय दिलाता है, है ना। आप एक देखिए वेब सीरीज आएगी, है ना, क्रिमिनल जस्टिस, है ना। कौन सा एक्टर है बताइए? त्रिपाठी। क्रिमिनल जस्टिस, उसमें क्या है कि वकील का काम क्या है कि जो भी विक्टिम है, वादी है, उसको न्याय दिलाओ, है ना। पीड़ित है और कुछ है तो वकील का काम है न्याय दिलाना। वैसे ही मध्यस्थ का काम क्या है? मध्यस्थ का काम क्या है बताइए? निर्णय लेना नहीं, संचार नहीं, न्याय नहीं। मध्यस्थ आता है क्या? समझौता कराने। जब आपका पारिवारिक विवाद होता है, आप ऐसे समझो कि जब आपके परिवार में कोई विवाद होता है तो वहाँ पे आप उन लोगों को बुलाते हैं जिनके दोनों पक्ष को बात मानने वाले हों, है ना। जिनसे भी दो पक्षों में विवाद होता है तो ऐसे कॉमन व्यक्ति को लेके आया जाता है जो दोनों की इज्जत करता हो, है ना। और वो क्या करते हैं कि दोनों में समझौता करते हैं, भाई थोड़ा सा तुम एडजस्ट कर लो, थोड़ा सा तुम एडजस्ट कर लो, जिससे आपका काम गाड़ी निकल सके। तो मध्यस्थ का काम केवल और केवल क्या है? समझौता कराना है। इसलिए पहला विकल्प यहाँ पे बेटा राइट आंसर हो जाएगा कि मध्यस्थ का काम क्या है? समझौता कराना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
सभी शासक मशीनें हैं, कुछ मशीनें महँगी वस्तुएँ हैं। ठीक है, चलिए, कुछ शासक महँगी वस्तुएँ हैं, कुछ महँगी वस्तुएँ मशीनें हैं, सभी महँगी वस्तुएँ मशीनें हैं। ठीक है, तो अब देखो इसको बहुत लोग जानते होंगे वेन डायग्राम के मेथड से, लेकिन इसको वेन डायग्राम के मेथड से सॉल्व ही नहीं करना है बेटा। अगर आपने कॉन्सेंट्रेट किया, आप एक कॉन्सेप्ट पर ध्यान दे लें तो आसानी से इन सवालों को कर सकते हैं बिना पेन छुए, है ना, बिना पेन छुए आप इसको हल करके बता सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। कैसे देखो, सबसे पहले इंडिविजुअल कन्वर्जन करो, तो सब कुछ मशीनें शासक विकल्प में नहीं है, कुछ मशीनें महँगी वस्तुएँ हैं, कुछ महँगी वस्तुएँ मशीनें हैं, ये सही हो गया दूसरा वाला, है ना। और फिर यहाँ पे ये ए है और आई है, ए प्लस आई रिजल्ट नहीं देता है, इसलिए आप कह सकते हो कि केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। क्या कह सकते हो, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, यही आपका बेटा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कि केवल निष्कर्ष दो क्या करता है, अनुसरण करता है, यही आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। बोले स्पष्ट है। अब आप में से बहुत लोग वेन डायग्राम मेथड जानते होंगे, है ना, आप में से बहुत लोग वेन डायग्राम वाला मेथड जानते होंगे बेटा, वो थोड़ा सा टाइम टेकन होता है, मतलब क्योंकि देखो सभी शासक, ये शासक हो गया, मशीनें हो गया, है ना। अब देखो दिक्कत क्या है कि कुछ मशीनें महँगी वस्तुएँ हैं, तो ये फिगर बनाओगे तब भी सही है महँगी वस्तुओं के लिए, है ना, और इसी को बढ़ा के आगे बनाओगे तब भी ये सही है, है ना। अब ये समस्या पैदा करता है कि पता नहीं आप उसके हिसाब से सही भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो ये दिक्कत और तकलीफ देता है कि दोनों में से कौन सा आपका सही है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि वेन डायग्राम में हमको समस्या होती है, इसलिए ये मेथड पे रहिए, और इस मेथड का नाम है six relation method, six relation method, क्योंकि अगर इसको आपने कॉन्सेंट्रेट कर लिया तो आप बता आसानी से हल कर लोगे देखते ही सवालों को। ठीक है, कोई फिगर ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे, खरीदना, क्या निम्नलिखित शब्दों में से एक तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित कीजिए। एक तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है इनको, तो कैसे करोगे, ध्यान से देखना। इनमें सबसे पहले काम आप क्या करोगे, तो सबसे पहले आप बाजार में जाओगे, है ना, सबसे पहले आप बाजार में जाओगे, और सबसे लास्ट में क्या करोगे, भोजन करोगे। ठीक है, चलो इसको छोड़ दो। बाजार में जाओगे तो दूसरा काम क्या है कि सब्जी देखोगे। अच्छा, बहुत सारी सब्जियाँ लगी हैं तो सब्जी को देखोगे, देखने के बाद क्या करोगे कि सब्जी खरीदोगे।
है ना? खरीदने के बाद घर लाके उसको क्या करोगे? पकाओगे, तब जाके उसका क्या करोगे? भोजन करोगे, है ना? तो सीक्वेंस क्या हुआ कि तीन नंबर सबसे पहले, फिर चार नंबर, फिर एक नंबर, फिर पाँच नंबर और फिर दो नंबर। तीन चार एक पाँच दो, तीन चार एक पाँच दो। कौन सा विकल्प? पहला विकल्प आपका राइट आंसर हो गया, इजी हिसाब से, है ना? बिल्कुल आसानी से। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहे हैं? अब इनमें से देखना है, ठीक है, कि इनमें से देखना है, है ना? चलिए, तो इसको हम कह सकते हैं क्या बेटा? सोलह नहीं होगा, तीन, तीन और प्लस चार जोड़ दो, तीन प्लस चार जोड़ दो, कितना हो गया? सात। नहीं, ऐसा करो तीन गुणे चार कर दो, तीन गुणे चार बराबर बारह, और इसको दो से गुणा कर दो, कितना हो जाएगा? चौबीस। पहले ये लॉजिक सोच लो, फिर अगले लॉजिक के बारे में सोचेंगे। पहले ये लॉजिक सोचते हैं कि मिल रहा है कि नहीं। तो चार नवा छत्तीस, चार गुणे नौ बराबर छत्तीस, और छत्तीस गुणे दो बराबर बहत्तर, ये मिल गया। इसका मतलब यही आपका राइट आंसर हो गया। आठ दुना के सोलह, ग्यारह छह का छाछठ, बारह चार, बारह चौक अड़तालीस दूना छियानवे नहीं हो। अच्छा, दूसरा क्या लॉजिक हो सकता है बेटा बताओ? अच्छा, तीन का स्क्वायर और प्लस चार का स्क्वायर कितना हो गया? पच्चीस और माइनस वन है। ये भी तो एक लॉजिक हो सकता है चौबीस का। बोलो, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह नौ पच्चीस माइनस एक। अच्छा ये लॉजिक देख लो, चार का स्क्वायर सोलह और क्या हो जाएगा? इक्यासी माइनस वन नहीं होगा। दो का स्क्वायर चार, आठ का स्क्वायर चौसठ नहीं होगा, छह का स्क्वायर नहीं मिल रहा है। इसका मतलब लॉजिक नहीं, यही वाला लॉजिक आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये वाला लॉजिक तो मिल ही नहीं रहा है किसी विकल्प में, इसलिए इस लॉजिक को हम नहीं कर सकते। ठीक है, चलिए आगे। निम्नलिखित चार शब्दों में से तीन शब्द किसी प्रकार एक समान है और एक शब्द असमान है। असमान शब्द का चयन कीजिए। सरसों, जीरा, मूंगफली, सौंफ, है ना? तो क्या हो जाएगा बेटा? मूंगफली हो जाएगा, क्योंकि बाकी सभी मसाले हैं, मूंगफली मसालों में नहीं आता है, इसलिए ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलो आगे। एक जनवरी 2022 को शुक्रवार था, तो 31 दिसंबर 2022 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा? तो हमने आपको एक कॉन्सेप्ट पढ़ाया है कि किसी सामान्य वर्ष के प्रथम दिन और अंतिम दिन समान होते हैं और किसी अधिवर्ष का अंतिम दिन प्रथम दिन से एक दिन ज्यादा होता है। तो ध्यान दीजिएगा कि 2022 चार से नहीं कट रहा है, इसलिए क्या है ये सामान्य वर्ष।
और सामान्य वर्ष है तो शुक्रवार है तो अंतिम दिन क्या होगा? शुक्रवार ही होगा। विकल्प पहला राइट आंसर होगा, क्योंकि स्पष्ट हमने आपको सिखाया है कि किसी सामान्य वर्ष का प्रथम दिन और अंतिम दिन बेटा क्या होता है? समान होता है। किसी सामान्य वर्ष का प्रथम दिन और अंतिम दिन समान होता है। तो 2022 का प्रथम दिन शुक्रवार है और 2022 चार से विभाजित नहीं है, इस कारण ये क्या है बेटा? सामान्य वर्ष है, तो अंतिम दिन भी क्या होगा? समान होगा और शुक्रवार आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलो आगे। यदि डीआईजी को 25 के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, सीयूटी को उनचास के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, तो केआईसीके को किस रूप में कूटबद्ध किया जाएगा? तो ध्यान से देखिएगा, डी आई जी क्या हो जाएगा? चार नौ सात, नौ सात सोलह, सोलह चार बीस और बीस में पांच जोड़ दिया तो पच्चीस आ गया। चलिए सी यू टी तीन इक्कीस बीस जोड़ दिया, कितना हो गया? चौवालीस, और चौवालीस में पांच जोड़ दिया तो बेटा क्या आ गया? उनचास आ गया, है ना। वैसे ही क्या हो जाएगा? के आई सी के मतलब ग्यारह नौ तीन ग्यारह, ग्यारह नौ बीस तीन तेईस, और तेईस और ग्यारह क्या होगा बेटा? चौंतीस, और इसमें पांच जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा? उनतालीस, थर्टी नाइन आपका आंसर होना चाहिए। और तीसरा वाला विकल्प क्या है? थर्टी नाइन है। Thirty nine is the right answer. Logic क्या है कि सभी अक्षरों के न्यूमेरिक वैल्यू को जोड़कर उसमें पांच ऐड कर देना है। सभी अक्षरों के न्यूमेरिक वैल्यू को जोड़कर उसमें क्या करना है बेटा? पांच ऐड कर देना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बताओ, ये भी सवाल है, शानदार सा सवाल है। देखो क्या है, लॉजिक क्या है? तीन गुणे दो प्लस वन बराबर सात, सात गुणे दो प्लस दो बराबर सोलह, सोलह गुणे दो प्लस तीन बराबर है ना क्या है पैंतीस, पैंतीस गुणे दो प्लस चार बराबर कितना हो जाएगा? चौहत्तर, और चौहत्तर गुणे दो प्लस पांच बराबर एक सौ तिरपन, सेवेंटी फोर। दूसरा विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप चीजें आपको अच्छे से समझ में आ रही होंगी। शानदार सा सेशन हो रहा है और आप इंजॉय भी कर रहे हैं इसको, जिसमें कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई तकलीफ नहीं हो रही होगी आपको, है ना। आसानी से चीजें आपके सामने डिलीवर हो रही होंगी, है ना। चलो ठीक है, अब क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प को चुने जिसमें प्रश्न आकृति निहित है। मतलब इसका यह है कि ये आकृति किस फिगर में निहित है, हमको ये देखना है। तो सबसे पहले आप इस फिगर को ढूंढो कि ये वाला किसमें इंक्लूड है, ठीक है। तो ये तो आधा ही है, नहीं है।
अच्छा यहाँ पे है, यहाँ पे तो है ही नहीं, यहाँ पे तो आधा, इसका मतलब नहीं है। आप कह सकते हो बी वाला विकल्प है ना। अब मान लीजिए कि आपकी इच्छा है कि नहीं सर इसको हमको दिखाइए कि कैसे है, तो ध्यान से देखिएगा, या इसको मैं ऐसे कर दूं, ऐसे भी आपको दिखा सकता हूं बेटा, ऐसे भी मैं आपको दिखा सकता हूं, मेरे साथ जादू है, है ना, ऐसे भी मैं आपको दिखा सकता हूं। अब देखिए आपको उस आकृति जैसी जो फिगर में दिया है दिख रहा है कि नहीं, देखो दिख रहा है ना, स्पष्ट दिख रहा होगा, है ना, देखो दिख रहा है, तो आप कह सकते हो बेटा कि वही वाला विकल्प आपका राइट आंसर मिल रहा है। किस विकल्प में मिल रहा है? विकल्प बी में मिल रहा है और बी आपका राइट आंसर होगा। ठीक, चलो आगे, ये आपको बताना है। तो ये तो स्पष्ट आपको दिख रहा है किस फिगर में, बोलो, ये तो स्पष्ट आपको दिख रहा है कि ये किस फिगर में है, इस फिगर में सी वाला आपका आंसर हो जाए, क्योंकि चार पार्ट में वो बनेगा। ठीक है, चलिए आगे, ये अब देखिए ये दो है ऐसे, फिर ऐसे, फिर तीन ऐसे, फिर ऐसे, इसका मतलब फिर चार ऐसे होगा और फिर तीन ऐसे होगा। यह है क्या मौजूद है ना, चार और तीन, तीन तीन तीन, क्या हो जाएगा, ये वाला विकल्प आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे, ये पच्चीसवां सवाल और आज का अंतिम सवाल क्या है, पांच बज के पंद्रह मिनट। तो स्पष्ट जानते हो आप मध्य का कोण बराबर क्या होता है, मध्य का कोण पूछा है, मध्य का कोण बराबर thirty H plus M by two लगभग क्या सिक्स एम, तो क्या हो जाएगा तीस गुणे पांच प्लस क्या एम बटा दो का मतलब पंद्रह बटा दो लगभग क्या छह गुणे पंद्रह, क्या हो जाएगा सात दशमलव पांच, और ये हो जाएगा डेढ़ सौ, कितना हो जाएगा एक सौ सत्तावन दशमलव पांच माइनस क्या नब्बे बराबर क्या हो जाएगा सड़सठ दशमलव पांच या सड़सठ सही एक बटा दो। कौन सा विकल्प, पहला विकल्प आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये है टॉप 25 सवालों की श्रृंखला जिसमें आपको बहुत ही आनंद आया होगा, बहुत ही मजा आया होगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो सभी लोग लाइक कमेंट और शेयर कर दीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े और उत्साह बने और आगे और अच्छे अच्छे प्रश्न लाने का हौसला मिले। ठीक है, तो मैं आपसे विदा लेता हूं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टर्न पे। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टर्न पे। चलिए tata, bye bye, love you all.